नमस्ते छात्रों, आज हम एक सुंदर सी आत्मकथा देखने वाले छात्रों, जो कि हिंदी सुलभ भारती कक्षा पाँचवीं का आज हम मैं सड़क हूँ, ये जो सुंदर सी आत्मकथा आज हम देखने वाले जो कि छात्रों, आज हम ये जो आत्मकथा जब देखने वाले हैं, ये आत्मकथा कौन बता रही है? जो सड़क है, जो कि आपको तो पता ही है, सड़क पर आप चलते हो चलते हो छात्रों तो आप सड़क पे चलते हो, उसके बाद तरह तरह के वाहनें भी सड़क पर दौड़ती है। सड़क हमें सबके लिए बहुत उपयोगी है छात्रों, और यह जो पाठ है, जो आत्मकथा है के रूप में ये सुंदर सा पाठ हमें दिया गया है छात्रों, और इसमें सड़क स्वयं अपने बारे में आपको बता रही है छात्रों। कौन से? मैं सड़क हूँ, ये जो पाठ है, यह पाठ आत्मकथा के रूप में यहाँ पर दिया गया है कक्षा पाँचवीं को। और ये जो आत्मकथा आज हम देखेंगे तो ये आत्मकथा में आने वाले जो मुश्किल जो शब्दार्थ है, वो शब्दार्थ सबसे पहले आज हम देखेंगे। तो आपके स्क्रीन पर देख सकते हो छात्रों, शब्दार्थ सबसे पहला सेतु। सेतु यानी पुल कह सकते हो हम उसे, या उसके अलावा हम बाँध भी उसे कह सकते हैं। उसके बाद किनार यानी तट छात्रों। उसके बाद चौराहा यानी वह स्थान जहाँ चमक, जो कि चकमक, जो कि चार रास्ते वहाँ पर मिलते हो, उसे हम चौराहे कहते हैं छात्रों। उसके बाद यातायात यातायात यानी आना जाना, जो कि जो कि आना आने जाने वाले जो भीड़ है या उसके अलावा जो वाहन है, उसे हम यातायात कह सकते हैं। उसके बाद अनुशासित अनुशासित यानी नियंत्रित। अनुशासित यानी क्या छात्रों? नियंत्रित भी कह सकते हैं या अनुशासनबद्ध भी हम उसे कह सकते हैं। उसके बाद मुड़ना मुड़ना यानी किसी दूसरी दिशा की ओर मुड़ना, यानी या उसे आप उसे कॉर्नर, जैसे कि आपको पता है आप सीधा जाकर टर्न लेते हो, उसी प्रकार उसे मुड़ना कह सकते हो। उसके बाद देखिए आरंभिक, आरंभिक यानी आरंभ का, यानी शुरुआत का भी हम उसे कह सकते हो छात्रों। उसके बाद कोलतार, कोलतार यानी एक काला और गाढ़ गाढ़ा द्रव्य जो कोई जो कोयले से बनाया जाता है, उसे कोलतार कहा जाता है छात्रों। उसे उसके अलावा आपको तो पता ही है, सड़क पर आप उसे डांबर भी उसे कह सकते हो छात्रों। उसके बाद तकनीक, तकनीक यानी किसी विशेष कला का ज्ञान। तकनीक आपको पता है, जो विशेष तकनीक कला आपके पास है उसे ज्ञान, जो कि ज्ञान उसे कह सकते हो। उसके बाद गंदा यानी जिसमें मैल लगा हो या आपको तो पता है, जैसे कि किसी ने आप, आपका कोई दोस्त हो, उसने कभी नहीं नहाया तो आप उसे कहते हो, आपकी बास आ रही हो, आप गंदे हो। तो उसी प्रकार गंदा यानी जिसमें जिसमें मैल लगा हो। उसके बाद दुर्घटनाएँ, दुर्घटना यानी हादसा, एक प्रकार का हादसा। तो छात्रों, आज हम हिंदी सुलभ भारती पांचवी कक्षा का सुंदर सा पाठ मैं सड़क हूँ, ये आत्मकथा के रूप में आज हम देखने वाले। सबसे पहले मैं आपको महामार्ग के बारे में बताता हूँ छात्रों। ये आपके स्क्रीन पर जो महामार्ग दिखते हैं, आप जो कि आपको पता है हमारी पाठशाला के बाजू में ही 222 नंबर का महामार्ग चला गया। महामार्ग का मतलब क्या? तो बड़े-बड़े जो महामार्ग को जोड़ने वाला जो मार्ग होता है उसे हम महामार्ग कहते हैं। देखिए, महामार्ग किसे कहते हैं? जो बड़े-बड़े महामार्ग को जोड़ने वाला जो मार्ग होता है उसे महामार्ग कहते हैं। और उसके अलावा द्रुत गति मार्ग, द्रुत गति यानी तीव्र गति वाले, यानी सबसे तेज जाने वाले, जो तेज जाने वाले जो जो गाड़ियाँ होती है और जो तेज चलती है और उसकी जो गति होती है तीव्र होती है, तेज होती है, उसे द्रुत गति मार्ग कहा जाता है छात्रों। तो देखिए छात्रों, हमने ये आत्मकथा में जो कि आने वाले मुश्किल वर्ष देखे, ये जो हम आज आत्मकथा जो देखने वाले हैं, तो ये आत्मकथा स्वयं आज आपको कौन बातें करने वाली है? तो आज आपको सड़क बातें करने वाली है। और सड़क आपको क्या बताने वाली है तो हम वह देखने वाले हैं। तो देखिए छात्रों, आज है चौदह सितंबर यानी हिंदी दिन, बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। और वही हिंदी दिन के मौसम में आपसे मैं सड़क हूँ, यानी सड़क आपसे बातें करने वाले छात्रों, तो आपको पेज नंबर 20 निकालना है छात्रों, पढ़ो और समझो। जो आपको पेज नंबर कितना निकाला है? 20 निकालना है। सबसे पहले ये जो दी हुई जो आत्मकथा है, ये आत्मकथा का आपको मुखर वाचन करना है। क्या करना है छात्रों? मुखर वाचन करना है। और मुखर वाचन करने के बाद हम आज जो कि आपको कल भी इसका मुखर वाचन करना है, जो मैं आज बता रहा हूँ, हर पंक्तियों का अर्थ आपको मैं आज बताने वाला हूँ। और वही वह अर्थ जो जहाँ तक हमने आज देखा है, जो कि आज हम पहला पैराग्राफ देखेंगे, वही पैराग्राफ, पैराग्राफ जो पैराग्राफ है वहीं तक आपको पढ़ना है, या पूरी की पूरी आत्मकथा आपको सबसे पहले पढ़नी है। तो शुरुआत करता हूँ मैं आज मैं सड़क हूँ, ये आत्मकथा को। देखिए, मैं सड़क हूँ, कौन कह रही है? सड़क। किससे कह रही है? आपसे। मैं सबसे पहले बता दूँ, सड़क, सड़क यानी जैसे कि आपको पता है हम चलते हैं जहाँ से, जो कि उसे हम रास्ता भी कह सकते हैं, और वही सड़क, उसके बाद तरह तरह की जो वाहनें, जो गाड़ियाँ हैं, वो गाड़ियाँ भी सड़क से ही चलती है, और वही सड़क आपसे बातें कर रही है। तो वो क्या कह रही है सबसे पहले? मैं सड़क हूँ, सब मुझे, मुझ पर चलते हैं। चलते हो, कौन कौन चलते हैं? देखिए, आदमी, रिक्शा, बस, साइकिल, सभी मुझ पर इधर उधर से आते जाते हैं। देखिए, मैं सड़क हूँ छात्रों, मैं आपसे बातें कर रही हूँ, मैं सड़क हूँ और सारे के सारे जो देश में जो सारी की सारी जनता हो, सारी की सारी गाड़ियाँ हो, वह सब मुझ पर चलते हैं। कौन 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 चलता है? तो आदमी हो, रिक्शा हो, बस हो, साइकिल हो, उसके बाद जो आप कह सकते हो टांगा हो, बैलगाड़ियाँ हो, जो जानवर हो, ये सारे के सारे जो लोग हैं, रिक्शा है, बस है, साइकिल है, सब मुझ पर इधर उधर से आते जाते हैं। किसके ऊपर से? तो सड़क पर। तो मैं सड़क हूँ, मैं आपसे बता रही बता रही हूँ कि मैं मुझ पर सारे के सारे लोग चलते हैं, इधर उधर से आते जाते रहते हैं, और मैं सबके प्रिय हूँ। ऐसी कौन कह रही है? सड़क कह रही है आपसे छात्रों। देखिए, बालक जवान, जो छोटे छोटे बालक हो, जवान हो, बूढ़े, सभी के काम मैं आती हूँ। सारे के सारे जो कि छोटे छोटे नन्हे से बच्चे हो, बालक, उसके बाद जवान हो, उसके बाद बूढ़े हो, सभी के काम मैं आने वाली हूँ। मैं कौन हूँ? मैं सड़क हूँ। देखिए, ये सारी की सारी बातें आपको तो पता ही है, रास्तों पर आप चलते हो, सड़क पर आप चलते हो छात्रों, और सड़क पर जब आप चलते हो तो ये आपको तो पता ही है, जब सड़क पर आप चलते चलते कभी-कभी दुर्घटनाएँ भी होती है, लेकिन कभी-कभी आप उसे गंदगी भी फैलाते हैं कभी-कभी सड़क पर, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको तो पता ही है सड़क आपसे बातें कर रही है, तो कभी-कभी सड़क आपसे भी नाराज़ हो जाएगी छात्रों। देखिए, सारे के सारे लोग इधर उधर से आते जाते हैं, मैं सभी के काम आने वाली हूँ, ऐसी मैं सड़क हूँ छात्रों। मैं घर और विद्यालय के बीच सेतु हूँ। देखिए, मैंने पहले ही कहा था छात्रों, सेतु, सेतु यानी एक प्रकार का पुल, बांध। मैंने पहले ही मुश्किल जो शब्दार्थ है वो शब्दार्थ मैंने आपको दिए थे। तो देखिए, मैं घर और विद्यालय के बीच, देखिए जो कि दोनों तरफ देखिए, जो कि दाएँ और बाएँ, देखिए घर और विद्यालय के बीच मैं एक प्रकार का सेतु हूँ। आपको तो पता ही पता ही है छात्रों, जो कि सेतु यानी एक प्रकार का बांध, एक प्रकार का पुल।
जो कि पूर्वज ने भी बांधा था, उसी प्रकार का वही वर्ड्स यहाँ पर दिया गया है। घर और सेतु, देखिए आप घर से जब निकलते हो तो आप हवा हवा पर चलते हो क्या? तो नहीं, उसके लिए एक सड़क होती है, रास्ता होता है, वही सड़क से आप घर से निकलते हो तो विद्यालय पहुँचते हो, और वह घर से और विद्यालय के बीच में जो रास्ता है छात्रों, तो वही रास्ता यानी सेतु, सेतु यानी पुल यानी एक प्रकार का बाँध भी हम उसे कह सकते हो। लोग मेरे किनारे मकान बना लेते हैं। देखिए आपके भी घर जो जो छात्र है, कई वही किसी किसी छात्रों का घर भी रास्तों के किनारे पर होगा। किनारे यानी तट। देखिए लोगों के लोग मेरे किनार पर मकान बना लेते हैं, सामान बेचने वाले भी मेरे दोनों ओर दुकान लगाते हैं। चौराहे पर पुलिस का सिपाही वर्दी पहने खड़ा होता है। देखिए छात्रों, आपको तो पता ही है, लोग मेरे किनार पर सड़क क्या कह रही है, मेरे दोनों जो किनार है, जो तट है, वह वहाँ पर क्या बना रहे हैं? मकान। आपका घर, आपका भी घर हो सकता है छात्रों, तो मकान बना रहे हैं। उसके बाद सामान बेचने वाले, जो कि आपको तो पता ही है तरह तरह की दुकानें लगती है, वो कहाँ होती है? गाँव के बाहर होती है क्या? तो बिल्कुल नहीं। जो रास्ता होता है, जो सड़क होती है, सड़क सड़क के दोनों ओर देखिए सामान बेचने वाले हो या उसके अलावा दुकान वहाँ पर लगाई जाती है, जो कि ऑटोमोबाइल्स हो, किराना हो, जो इलेक्ट्रिकल हो, जो भी जो दुकानें होती है वो दोनों तरफ होती है, सड़क के दाएँ और बाएँ ओर, जो कि बीच में सड़क होती है, दोनों तरफ क्या लगाई जाती है छात्रों? तो दुकानें लगाई जाती है। उसके बाद चौराहे पर पुलिस का सिपाही वर्दी पहने खड़ा होता है। चौराहे यानी जिसे हम चौक कहते हैं, जो कि चार रास्ते एक जगह पर मिलते हैं, उसे चौराहे पर एक पुलिस वाला, जो कि उसे आपको तो पता ही है, पुलिस वाला होता है, वर्दी पहने हुए वहाँ पर खड़ा होता है। कोई प्रकार, किसी प्रकार की दुर्घटना ना हो, वहाँ पर चौराहे पर सिग्नल भी लगाए जाते हैं छात्रों, तो किसी प्रकार की दुर्घटना वहाँ पर ना हो, क्योंकि चार रास्ते वहाँ पर एक जगह पर मिलते हैं, इसलिए किसी प्रकार की दुर्घटना हो ना हो, इसीलिए वहाँ पर पुलिस वहाँ पर खड़ा हुआ रहता है। उसके बाद वहाँ यातायात की अनुशासित रखता है। देखिए यातायात यानी आने जाने वाले जो लोग हैं, अनुशासित यानी जो शासनबद्ध होते हैं। कोई भी सिग्नल तोड़कर वहाँ से चला जाता है कि छात्रों? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि कोई कोई जो अनुशासन कभी वो तोड़ता है तो उसे उसी प्रकार का दंड, उसी प्रकार की शिक्षा उसे होती है। आने जाने वाले जो लोग हैं अनुशासनबद्ध वहाँ पर होते हैं। उसके बाद रास्ता बदलने के लिए कई बार लोगों को मुड़ना पड़ता है, पर इसमें मेरा कोई दोष नहीं। देखिए मैं कौन हूँ? मैं सड़क हूँ। और जो भी मेरे रास्तों से रास्ता बदलने के लिए कई बार लोगों को क्या करना पड़ता है? मुड़ना पड़ता है, दाएँ या बाएँ आपको मुड़ना पड़ता है। इसमें मेरा कोई दोष है क्या छात्रों? तो इसमें मेरा कोई भी दोष नहीं है। मैं तो सदा सीधी चलने के लिए तैयार हूँ। लोग अपनी ज़रूरत से कभी मुझे टेढ़ी, नीचे और ऊँचे, ऊँची बना ले देते हैं। देखिए छात्रों, कभी जो लोग अपने हिसाब से अपने जो भी, इसमें तो मेरा कोई दोष नहीं है, लेकिन मैं तो सी, सीधा सदा भी सीधी चलने के लिए मैं तैयार हूँ, लेकिन लोग अपनी ज़रूरत के लिए मुझे कोई कभी टेढ़ी, कभी नीचे, कभी ऊँचा बना लेते हैं। इसमें मेरा कोई दोष है क्या? इसमें मेरा कोई भी दोष नहीं है। तो देखिए छात्रों, ये यहाँ तक आज हम रुकेंगे। ये जहाँ तक मैंने आज आपको बताया है, इसका अर्थ बताया है छात्रों, तो आपको कल आते समय मैं सड़क हूँ, ये जो आत्मकथा है, ये आत्मकथा पूरी की पूरी आत्मकथा का आपको क्या करना है, मुखर वाचन करना है। तो छात्रों, तो आज हमने आत्मकथा का जो कि सबसे पहले जो आत्मकथा है वो आत्मकथा देखी, उसके बाद पाठ परिचय देखा, उसके बाद महामार्ग के बारे में देखा, द्रुत गति मार्ग भी हमने देखा। तो आज हम यहीं पे रुकेंगे छात्रों, धन्यवाद।